So hello guys, इस Action Devil स्वागत करते हैं गाइस आज का एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। गाइस आप लोगों को तो पता चल ही गया होगा कि ये वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर होने वाला है, बट फिर भी मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ कि गाइस आप लोगों में से ही बहुत सारे बंदे हैं जो लोग मुझे डेली वॉच करते हो। मैंने पहले ही बता दिया था कि गाइस जो कंटेंट आप लोगों को पसंद है, जो कंटेंट आप लोगों को देखना है, कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो उसके ऊपर वीडियो आप लोग चाहते हो तो नीचे प्लीज़ कमेंट करा करो। सो गाइस इस वीडियो के लिए सेम ही है, जो भी आप लोग के प्रॉब्लम्स वगैरह है वो आप लोग नीचे कमेंट किया करो एंड उस टॉपिक के ऊपर हम लोग जो है वीडियो बना देंगे सामने वाले दिन। एंड गाइज इसी मतलब चीज़ जो कि है C.12 के बाद बहुत सारे बंदों का मेरे को पर्सनल इंस्टाग्राम पे भी मैसेज आया था एंड डीएम्स वगैरह। एंड गाइज इधर भी यूट्यूब सेक्शन पे कमेंट सेक्शन पे भी बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आ रहे थे कि भाई जैसा कि मतलब realme 6 का Android 11 का जो C.12 का अपडेट था उसके बाद बहुत ही ज़्यादा लैग हो रहा है, स्टक इशू हो रहा है, तो इसके कैसे फिक्स आउट करें। टोटली अगर फिक्स आउट नहीं भी हो पाए तो जितना आपका जैसा स्मूथ हम लोगों को चाहिए तो वो कैसे कर सकते, प्लीज़ थोड़ा सा हमें हेल्प करो। सो गाइस ज़रूर से हम लोग आज हेल्प करेंगे उन सारे भाई लोगों का। एंड गाइस वीडियो को आप लोग एंड तक मेक श्योर देखना, वरना एक भी पॉइंट आप लोग मिस आउट कर जाओगे तो आप लोग को समझ में कुछ नहीं आएगा। एंड गाइस जितने भी बंदे न्यू हो चैनल पर प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर देना यार, मतलब हम लोग बहुत ही ज़्यादा क्लोज है 15,000 सब्सक्राइबर्स, 15,000 सब्सक्राइबर्स के गाइस, तो प्लीज़ एंड प्लीज़ एक एक बार सब्सक्राइब करके अप्रिशिएट ज़रूर करना एंड वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। सो गाइस अभी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अभी जो चीज़ है ना, जो C.12 update है, C.11 का जो stuck issue and lag issue था वो तो बहुत ही ज़्यादा था, बट C.12 का थोड़ा सा ना कम कर दिया गया है, बट फिर भी बहुत सारे लोगों का हो रहा है क्योंकि उन लोगों का गलती है यार। मतलब मैं तुम लोग को इनडायरेक्टली थोड़ा सा बोल रहा हूँ कि भाई तुम लोगों का थोड़ा सा गलती है। कुछ कुछ चीज़ें अगर आप लोग यूज़ करते हो गाइस तो बिल्कुल ना लैग फ़ोन लैग होना बंद कर देता है। जैसे मैं कुछ कुछ टिप्स के ऊपर बात करूँगा एंड बहुत ही ज़्यादा चीज़ के ऊपर बात करते हैं। सो देखो आप लोग जब गेम खेल रहे हो तो एक चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है, आप लोग चार्जिंग में लगा के मत खेलना। चार्जिंग में लगाने से क्या होता है, जो आप लोग का बैटरी ड्रेन है एंड बैटरी का चार्ज जो है दूसरी तरफ से जाता है, तो इसमें ना थोड़ा सा प्रोसेसर का भी जो है हैंडल रहता है। सो गाइस इसके वजह से आप लोगों का गेम थोड़ा बहुत लैग देखने को मिलता है। सो गाइस प्लीज़ आप लोग चार्ज में लगा के गेम मत खेलना, 100% चार्ज कर लो, उसके बाद बिंदास खेलो 2-3 घंटा, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। बट चार्ज में लगा के गेम खेलोगे तो आप लोगों का फ़ोन जो है वो प्रोसेसर जो है मतलब लैग आप लोगों के गेम में देना स्टार्ट कर देगा। सो गाइस ये तो एक चीज़ है। पबजी मतलब BGMI जो अपना है बहुत ही ज़्यादा एक हेवी गेम है एंड गाइस इस हेवी गेम के कारण ही आप लोगों का फ़ोन जो है लैग देखने को मिलता है। सो गाइस आप लोगों को मैं एक चीज़ बता देता हूँ, फ़ोन स्टोरेज ना हमेशा खाली रखना चाहिए। BGMI क्लेम करते हैं, पबजी मोबाइल एक्चुअली क्लेम करता है कि फ़ोन स्टोरेज एटलीस्ट 50% खाली होना चाहिए अगर आप लोग मतलब एक गेम को अच्छे से रन करना चाहते हो पबजी मोबाइल को।
सो फ़ोन स्टोरेज का एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट जो है पबजी मोबाइल के लिए खाली होना चाहिए। हाँ तो गाइज़ मेरा अगर बात करूँ तो मेरा one one twenty eight G B का स्टोरेज है बट मैं इधर सिर्फ और सिर्फ थर्टी जी बी या फोर्टी जी बी यूज़ करता हूँ। जब वीडियोस वगैरह के मटेरियल्स रहते हैं तो फोर्टी जी बी हो जाते हैं बट आने वाले दिनों में मैं वो भी डिलीट कर देता हूँ एंड थर्टी जी बी फिर से हो जाते हैं। सो एक चीज़ है कि आप लोग याद में रखना है, फ़ोन स्टोरेज जो है बहुत ही ज़्यादा खाली करना है। मैंने कुछ दिन पहले जब सी डॉट टेन का अपडेट चल रहा था, मैंने बताया था कि guys H D resources pack जो है वो बहुत ही अच्छा चलता है। बट गाइस मैं इधर एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मैं खुद गेम को अनइंस्टॉल कर रहा हूँ एंड अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल कर रहा हूँ जस्ट बिकॉज मुझे नॉन एच डी पैक करना है। नॉन एच डी पैक मुझे चाहिए क्योंकि भाई एच डी पैक में थोड़ा बहुत लैग आप लोग को देखने को मिलेगा। नॉन एच डी पैक में अभी फ़िलहाल के लिए लैग देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि मेरे दोस्त वगैरह मैंने किया है एंड उन लोगों का मेरे से कम लैग हो रहा है। सो ये उन लोगों का देख के ही मैं नॉन एच डी पैक में फिर से शिफ्ट कर रहा हूँ एंड नॉन एच डी पैक का जो रिव्यू है वो जल्दी मैं लेके आऊँगा आने वाले वीडियो में। बट मैं इधर कंपैरिजन की बात करूँ H D versus non H D, तो guys non H D obviously बात है स्मूथ है, बट जो आप लोग को टेक्सचर से ग्राफिक्स का वो थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, ग्राफिक्स थोड़ा सा टट्टी लगेगा, बट गाइस जो गेम प्ले का एक्सपीरियंस है फ्रेम ड्रॉप लैग वगैरह आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। सो वो आप लोग यूज़ कर सकते हो। गाइस ये तो एक बेसिक सा चीज़ है कि हाई परफॉर्मेंस मोड आप लोग को ऑन करके ही खेलना है। एंड गाइस जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की अगर मैं बात करूँ ना गाइस, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए नीचे मैंने एक डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दे रखा है, प्लीज़ वो ऐप जाके डाउनलोड करो। एंड मैं इधर ऊपर भी दिखा रहा हूँ स्क्रीन रिकॉर्डर, ये वाला ऐप जो है प्ले स्टोर से आप लोग डाउनलोड करो। इस वाले ऐप का सेटिंग का मतलब कौन से कौन से सेटिंग पे आप लोगों को वीडियो रिकॉर्ड करना है वो वाले सेटिंग का वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। सो उस वीडियो को भी देख लो एंड आप लोगों को सारे चीज़ें क्लियर आउट हो जाएंगे। सो गाइज आई थिंक आप लोगों को ये बेसिक सा जो चीज़ें ये क्लियर आउट हो गए। अभी कोई भी ज़्यादा आप लोगों का प्रॉब्लम आए तो नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताओ एंड नीचे मुझे बताओ कि कौन से टॉपिक का आप लोगों को वीडियो पसंद है। प्लीज़ आप लोग एक एक वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ बिल्कुल से बिल्कुल गाइज शेयर कर देना वीडियो को, एक एक शेयर बहुत मायने रखता है। एंड गाइज प्लीज़ अगर इस चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो, बिल्कुल ही फ्री है गाइज, आप लोगों को सिर्फ एक उंगली से टच करना है। सो ये काम तो आप लोग मेरे अपने भाई समझ के कर ही सकते हो, अगर अपना भाई होता तो आप लोग भी करते subscribe. So please and please guys आप लोगों को मैं भाई मानता हूँ, सब्सक्राइब कर देना। पंद्रह हज़ार सब्सक्राइबर्स के बहुत ही ज़्यादा करीब है, हमें बीस हज़ार सब्सक्राइबर्स भी करना है गाइज इस साल के एंड होने तक। तो प्लीज़ एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see ya, love you all guys.
I struggle in this place. People look the other way, and we all deal with our pain. Oh yeah.